नमस्ते, हरिओम नमः शिवाय, जय गुरु जी सभी को स्वागत है आपका आपके अपने चैनल tarotbytj पर। I am back with another candle wax reading for you guys. No contact situation में जो लोग हैं उनके लिए करंट एनर्जी चेक हम करने जा रहे हैं and we will also pick some angel guidance. Reading के एंड में एंजल्स की तरफ से आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस आ रही है ये भी हम चेक करेंगे। Right now I want you to focus on this person जिनसे आप लोगों की बातचीत नहीं हो रही है। इनके चेहरे के ऊपर आपको ध्यान देना है और तीन बार इनका फुल नेम आपको रिपीट करना है to tap into their energy. Also please remember that this is a timeless reading, यानी कि जब भी ये रीडिंग आपके सामने आती है तभी ये मैसेजेस जो हैं आपको मिलने हैं। एंड जनरल रीडिंग यानी कि बहुत सारे लोगों की एनर्जी जो है वो यहाँ पर हम चेक करने जा रहे हैं। आपको इंट्यूटिवली वही पार्ट अपने लिए पिक करना है जो आपको लगता है कि डिवाइन की तरफ से आपके लिए है। अननेसेसरीली आपको हर मैसेज के साथ में रिलेट नहीं करना है, ठीक है। आज इंट्यूटिवली आप लोगों के लिए मैंने रेड कलर का कैंडल जो है पिक किया है। And in my last reading I updated why again I was missing for a few days, क्यों नहीं मैं कुछ भी अपडेट नहीं कर पा रही थी, किसी से बात नहीं कर पा रही थी। Unfortunately I lost someone in my family all of a sudden, so because of that मैं, मैं बिल्कुल भी you know इस स्टेट ऑफ माइंड में नहीं थी कुछ भी रीडिंग वगैरह करने के लिए। So I am very sorry. And yes, let's begin with this session. उन्हीं लोगों के लिए रीडिंग है जिनकी या तो बातचीत नहीं हो रही है या अगर कन्वर्सेशन हो रही है तो एकदम प्रॉपर या बहुत अच्छी कन्वर्सेशन नहीं हो रही है। चलिए let's light the candle. Also I want to tell you, जो लोग टैरो कार्ड रीडिंग सीखना चाहते हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड दिसंबर को मैं एक वर्कशॉप करा रही हूँ। थ्री डेज़ का वर्कशॉप है। टाइमिंग शाम को सात बजे से रात नौ बजे तक का रहेगा। Fees is two thousand five hundred and fifty two rupees, which is two five five two angel number. All right, it's pretty feasible for everybody. अब आ, आपको अगर लाइक फ़ी कंस्ट्रेन लगता है, मनी कंस्ट्रेन लगता है तो आप बहुत ईजिली अफोर्ड कर सकते हैं। And within like three days at least you know basic level reading आप सीख सकते हैं। एंड इवन प्रोफेशनल वे में आप जो है रीडिंग्स कर सकते हैं अपने लिए भी और दूसरे लोगों के लिए भी, राइट right? ये इशू बहुत सारे लोगों को फेस होता है even after learning tarot card reading कि अपने लिए रीडिंग नहीं कर पाते हैं। तो ऐसा एक you know tip मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ जिससे कि थ्रू आप अपने लिए भी रीडिंग कर पाओगे। आपको खुद एक रीडर होकर के किसी और के पास में नहीं जाना पड़ेगा अपनी क्वेश्चंस का आंसर फाइंड आउट करने के लिए, right. So let's see, let's begin with today's reading.
Focus on your person, उनके चेहरे के ऊपर ध्यान दीजिए। तीन बार उनका पूरा नाम अपने मन में रिपीट कीजिए to tap into their energy. And अगर आप चाहें, आप विजुअलाइज कर पाते हो अगर, तो इस पर्सन का जो चेहरा है वो आपको डिविनेशन बाउल के अंदर भी विजुअलाइज करना है। इनकी एनर्जी इस समय पर आपके टुवर्ड्स कैसी है? ओ my God, I see a lady with a bun. एक वुमन मुझे यहाँ दिखाई दे रही है जिन्होंने जूड़ा बनाया हुआ है। समवन जिनकी गर्दन काफ़ी लंबी है, okay, with a round face, और मे बी कोई ऐसा पर्सन जिसके छोटे बाल हैं, कानों तक या कंधे तक के बाल हैं, और कोई आगे झुका हुआ है, राइट right? किसी ने अपना चेहरा आगे झुकाया हुआ है, एज इन जैसे गिल्ट और शेम में लोग आगे बेंड हो जाते हैं या किसी की नज़रें जो हैं वो नीचे झुकी हुई हैं, out of guilt, regret, okay, या गलती करने के बाद जो वो पछतावा होता है, ऐसा लग रहा है जैसे ये इंसान आपसे आंखों में आंखें डाल करके देखना नहीं चाहते हैं या देख नहीं सकते हैं, इनको अनकंफर्टेबल लगता है, विच इज़ एन इंडिकेशन कि इस समय पर आपके और इनके बीच में जो एक you know level of comfort है वो कहीं ना कहीं कम हो गया है। और यहाँ पे मुझे दो एनर्जीज एकदम बटी हुई, एकदम डिवाइडेड दिखाई दे रही हैं, बट इसमें भी कुछ ऐसा फिक्स नहीं है। ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के बीच में ये जो गैप आया है या अभी जैसे बातचीत नहीं हो रही है, ऐसा नहीं है कि हमेशा ही ऐसा रहेगा। मैक्सिमम लोगों के लिए ये कनेक्शन वापस से रीजॉइन हो जाएगा। आर और र मुझे यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, काफ़ी सारे लोगों का नाम हो सकता है ये, ठीक है। मुझे यहाँ पर एक बेबी भी दिखाई दे रहा है, या बेबी के फॉर्म में maybe spirit and Mahadev wants to guide us that you know ये कनेक्शन अभी एक बच्चे वाले फेज़ में है, मे बी स्पिरिचुअल कनेक्शन है और एकदम बच्चे वाले फेज़ में है। और जब आप या आप you know baby की तरह इमेच्योर वे में इस कनेक्शन को आप डील कर रहे हो। अब man with a very big nose, again male person है जिनका बहुत बड़ा ईगो है, मैं तो बेंड डाउन नहीं करूँगा या मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा या मैंने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा एफर्ट पुट कर दिया है इस कनेक्शन में, now I want to back off, अब मुझे बैक ऑफ करना है। और ये व्यक्ति जो हैं ये ट्रैवल करने के बारे में सोच रहे हैं, बड़ी जल्दी जल्दी कहीं इनको जाना है, मे बी काम के सिलसिले में या ऐसे ही कहीं, तो इनके एनर्जी में ट्रैवल आता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। कॉन्स्टेंटली चेंज ऑफ लोकेशन हो रहा है, moving from one place to another. But ये हो रहा है इसीलिए हो रहा है क्योंकि ये अपने अंदर की जो नेगेटिविटी है या अपने अंदर का जो इनको सेल्फ वर्क करना है ना, उसको अवॉइड करने के लिए कर रहे हैं। मुझे यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि जिस व्यक्ति के बारे में आप लोग सोच रहे हो, ये पर्सन अपने अंतरात्मा की जो आवाज़ है उसको दबा रहे हैं और जो गाइडेंस, because हमारी जो सोल होती है वो हमेशा हमको सही चीज़ क्या है उसके बारे में हमेशा गाइड करती है, एंड I think ये उसको इग्नोर कर रहे हैं।
ठीक है। और ये आपसे नहीं है, मे बी इनकी बहुत पुरानी आदत है और ये हर चीज़ में ऐसा लग रहा है someone who is very logical, बहुत ज़्यादा लॉजिक लगा देते हैं एंड इतना ज़्यादा लॉजिक लगा देते हैं ये पर्सन के फिर इमोशंस के लिए कोई जगह नहीं रह जाती है। ऐसी चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है एकदम। और लॉजिक भी लाइक कुछ चीज़ें ऐसी जो इन्होंने खुद से एक्सपीरियंस करी हैं, कुछ चीज़ें ऐसी जो इन्होंने ऑब्ज़र्व करके बस अपने दिमाग में बैठा ली हैं कि हाँ भाई अगर मैं ऐसा करूँगा या करूँगी तो मेरी लाइफ में भी इस तरीके से हो जाएगा, ये प्रॉब्लम हो जाएगी, वो प्रॉब्लम हो जाएगी। फियर्स बहुत सारे हैं इस पर्सन के मन में। और जब भी ये किसी सिचुएशन के बारे में सोचते हैं इन जनरल या इवन आज के टाइम में भी, तो ये ना नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में ज़्यादा सोच लेते हैं कि हाँ भाई बुरा होने के ज़्यादा चांसेस हैं या अच्छा होगा तो चलो देख लिया जाएगा तो तो अच्छा होगा ही, लेकिन अगर बुरा हो गया तो मैं क्या करूँगा या मैं क्या करूँगी। तो वो चीज़ ऐसी है जो इनको लाइफ में एक बहुत बड़ा ब्रेक बन रही है, इनके लिए एक बहुत बड़ा हर्डल बन रही है कि आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। And I am pretty sure कि ये जो भी पर्सन है ना, ये ना सिर्फ अपने रिलेशनशिप्स में स्ट्रगल कर रहे हैं, ये अपने like not only personal relationships but professional relationships also, okay. Because somehow if you want to grow in life, अगर आपको जीवन में आगे बढ़ना है, if you want to be successful, तो एक सर्टेन लेवल पे आपको रिस्क भी लेना पड़ता है। एंड ये बहुत ज़्यादा फियर से भरे हुए हैं, ये कुछ भी रिस्क लेने के लिए भी रेडी नहीं है, ठीक है। मे बी ये आप लोगों के कनेक्शन से जुड़ा मैसेज भी हो सकता है कि ये अभी फ़िलहाल किसी भी तरीके का रिस्क लेने के लिए मेंटली तैयार नहीं दिखाई दे रहे हैं और इन्होंने अपने आप को you know अपने ही डरों के बीच में कहीं ना कहीं घोंट के रख लिया है। और ये इंसान ऐसा लग रहा है मुझे like they are capable of so much better, they deserve so much better in life, लेकिन ये अपने फियर्स की वजह से या अपने माइंड की नेगेटिव कंडीशनिंग की वजह से ये कुछ भी ऐसा you know कर नहीं पा रहे हैं। दूसरी चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है कि मे बी ऐसा नहीं है कि you know by birth कोई भी इस तरीके की मेंटालिटी लेकर के या ऐसा थॉट प्रोसेस लेकर के पैदा नहीं होता है। कुछ ना कुछ इनके ग्रोइंग ईयर्स में हुआ होगा, कुछ इन्होंने फेस किया होगा ऐसा, या तो इनकी क्षमताओं के ऊपर इनके माता पिता ने बहुत ज़्यादा डाउट किया होगा, जिसकी वजह से बहुत छोटी उम्र से you know जैसे हम लोग कभी जैसे बच्चों के कम मार्क्स आ गए या कुछ आ गया तो we start scolding them a lot, उनको बहुत ज़्यादा डांट देते हैं। या कभी कभार जैसे हमारे यहाँ इंडिया में तो अब तो नहीं है बट हाँ पहले का होता था लाइक चपत भी लगा देते थे। तो क्या कि वो ना फियर बहुत ज़्यादा बैठा हुआ है इस व्यक्ति के मन में। ये अपने आप को ना हमेशा दूसरों को प्रूव करना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि लोग इनको समझदार व्यक्ति की नज़र से देखें। Okay, someone who is reliable, someone who is very sensible. लेकिन ये वही बात जो मैं अभी आपसे कह रही थी कि इतने ज़्यादा लॉजिक और सेंस लगाने की वजह से इमोशंस के लिए इन्होंने कोई जगह ही नहीं छोड़ी है, which is like indirectly you know ये खुद रिस्पॉन्सिबल नहीं है इस चीज़ के, ये बहुत डीपली एम्बेडेड है इनकी साइकी में ये चीज़, और ये बहुत पुराने टाइम से लाइक बहुत बचपन से मैं कहूँगी कि कुछ ट्रॉमा या कुछ तो ऐसा हुआ होगा डेफिनेटली जो आज के टाइम में ये पर्सन एक you know dual personality sort of जी रहे हैं या एक दोहरी ज़िंदगी जी रहे हैं कि अंदर से ये कुछ और पर्सन है और ये अपने आप को शो करते हैं एज समबडी एल्स, क्योंकि ये अप्रूवल चाहते हैं लोगों से, चाहते हैं कि लोग इनको अपनाएं, लोग इनकी सराहना करें बहुत ज़्यादा, भले ही इसके लिए इनको ऐसा ही कुछ क्यों ना करना पड़े जो कि इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो ये इस पर्सन के बारे में सी अ मैसेज, अ कंफर्मेशन, पक्का पक्का यही बात है ज़्यादातर लोगों के पर्सन के बारे में, एटलीस्ट जिन तक ये रीडिंग पहुंच रही है। इमोशनली स्टक मुझे ये पर्सन दिखाई दे रहे हैं। लेट्स सी गाइस, आप लोगों के लिए ना एंजल्स की तरफ से क्या मैसेज है। What is the message for you from angels इस पर्टिकुलर सिचुएशन में? मैं तीन कार्ड्स आप लोगों के लिए पिक करूँगी अभी जब आप लोगों की बातचीत नहीं हो रही है। What is the guidance for my viewers? आप लोगों के लिए अलग से टैरो कार्ड रीडिंग भी मैं करूँगी, so stay in touch. Okay, unlikely. Next second card we have not the right time, and your last card is perfect timing. Okay, perfect timing आने में थोड़ा सा समय है अभी, मे बी इंस्टेंटली कुछ पॉजिटिव या बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। मे बी आपको यू नो गाइड किया जा रहा है कि आप इस फेज से होकर के गुजरोगे, अभी सही टाइम नहीं है, परफेक्ट टाइमिंग आएगा, उसमें आपको वेट करना है, राइट right? अभी आप कुछ एक्शन या कोई डिसीजन लेने के बारे में अगर सोच रहे हो तो ये समय अप्रोप्रिएट नहीं है, सही नहीं है। You need to be relax right now. आपको अपने आप को बैलेंस रखना है एंड अपने जो एक्सेसिव थॉट्स आपके दिमाग में चल रहे हैं, बहुत सारे थॉट्स जो चल रहे हैं, उनको शांत रखने की कोशिश करनी है। थर्ड आई चक्रा मेडिटेशन अगर आप करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। गोल्डन लाइट मेडिटेशन भी आप कर सकते हो, उससे भी आपका जो ऑरा में बहुत ज़्यादा you know hotch पॉच एनर्जी क्रिएट हो रही है वो क्लियर आउट हो जाएगी। Even moon gazing is going to help you. जो लोग एंजल हीलिंग प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन try and connect with archangel Haniel, Archangel Chamuel, Archangel Gabriel, Archangel Raphael and also Archangel Michael. Okay, सो, उनके साथ में आप वर्क कर सकते हो, you can try and connect with them, rituals perform कर सकते हो इफ़ यू आर ट्रेंड। बिगनर्स के लिए नहीं बोल रही हूँ ये चीज़, मैं प्रोफेशनल्स के लिए बोल रही हूँ। अगर कोई प्रोफेशनल ऐसे हैं जो रीडिंग देख रहे हैं तो वो कर सकते हैं। और सिंपली अगर आप बहुत ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जानते हैं तो आपको जो मैंने बस मेडिटेशंस बताई हैं, you know third eye chakra meditation, moon gazing, your golden light meditation, आप इनको फॉलो कीजिए। थ्रू आउट आपको अपने ऊपर भी सेल्फ वर्क करते रहना है, सो that अब जो नेक्स्ट चेंज आएगा आपकी सिचुएशन में, इस व्यक्ति के साथ में या इन जनरल आपकी लाइफ में, जो परफेक्ट टाइम आएगा उसके लिए आपको एनर्जेटिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी यू नो अपने आप को तैयार करके रखना है, ठीक है। So let's close this reading over here. I really hope कि इस रीडिंग के थ्रू आप लोगों की कुछ हेल्प हुई हो। अगर आपको ऐसा लगता है तो लाइक ज़रूर दे दीजिएगा, वो तो करना ही है, एनर्जी एक्सचेंज है, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा इफ़ यू आर न्यू। मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट डिविनेशन सेशन में। टिल देन नमस्ते, टेक केयर, जय गुरु जी, हरि ओम नमः शिवाय।